हिंद साथियों, इस वीडियो के अंदर देखिएगा यूपी पुलिस में जो UPSSSC के माध्यम से जो कांस्टेबल का चयन होगा Enforcement Constable के पद पर, तो उसको लेकर के एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है और उसमें सारी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। उसका क्या अप्लाई डेट रहने वाला है, कब से आप इसका फॉर्म भर पाएंगे, सिलेबस क्या रहेगा, एज क्राइटेरिया, सिलेक्शन प्रोसेस इसका क्या रहने वाला है, क्वालिफिकेशन क्या मांगेगी और सबसे बड़ी बात है कि इसमें काम क्या करना होता है। आपके मन में होगा साहब Enforcement Constable तो पहली बार सुन रहे हैं, इसमें काम क्या होता है, प्रवर्तन कांस्टेबल होता है, सिपाही होता है, तो उस सबको लेकर के मैं आपको पूरी बात बताऊंगा। इसमें काम क्या करना होता है, ये सिविल पुलिस से या फिर जेल पुलिस से या फिर फायरमैन से डिफरेंट यानी अलग कैसे होता है, ठीक है, वो चीज़ों को हम एक बार डिस्कस करेंगे। तो चलिए मैं शुरुआत करता हूँ इसके नोटिफिकेशन से और उसके बाद में इसका काम मैं आपको बताऊंगा कि इसमें काम क्या होता है। तो चलिए एक बार नोटिफिकेशन को मैं एक बार दिखा देता हूँ। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिएगा। If you have any problem, any comment, तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर जाकर के पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब दूंगा। तो एक बार नोटिस को मैं आपको दिखा देता हूँ। अब देखिएगा ये नोटिफिकेशन है आपके सामने और इस नोटिफिकेशन में साफ-साफ लिखा हुआ है कि प्रवर्तन कांस्टेबल मुख्य परीक्षा ये जो है ये 2023 में भर्ती निकली है, मतलब बहुत लंबे समय के बाद में ये भर्ती आई है। तो ऐसे में क्योंकि ये पद इतने जल्दी सृजित क्यों नहीं हुए वो भी मैं आपको बताऊंगा। साथ ही में देखिएगा विज्ञापन आपको पता होगा 24 तारीख को आ गया था। इसमें ऑनलाइन जो आवेदन करेंगे, इस फॉर्म को जो आप भरेंगे वो 7 जुलाई से फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा, 28 जुलाई तक इसका फॉर्म चलेगा। ठीक है, अगर आपको कोई भी संशोधन करना है, कोई चेंज करना है भरे हुए फॉर्म में, तो उसके लिए लास्ट डेट है 4/8। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा आप ध्यान में रखिएगा। 7 जुलाई से 28 जुलाई तक आप इसका फॉर्म भरेंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ चीज़ें मैं आपको और क्लियर कर देता हूँ। जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है <clears throat> कि ये 2023 की भर्ती है, प्रवर्तन कांस्टेबल, और इसके बाद में टोटल रिक्त पदों की संख्या है 477, मतलब लगभग 500 पद हैं। तो ऐसे में 477 पद जो हैं इनको आपको अगर लेना है तो आपको सबसे पहले UPSSSC के माध्यम से जो पैट हुआ था 2022 का, अगर आपने वो नहीं दिया है तो वो इसमें मांगा गया है। तो एक बार मैं आपको वो चीज़ें मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप सा-, साफ-साफ देख पा रहे होंगे कि अगर आपको इसका फॉर्म भरना है तो आपको इसमें बोला गया है एलिजिबिलिटी सबसे बड़ी है वो है पैट। पैट 2022 आपने अगर दे रखा है तो आप इसका फॉर्म भर पाएंगे स्कोर के आधार पर, यानी 2022 में जो पैट दिया है उसके स्कोर के आधार पर आप इसमें फॉर्म भर पाएंगे। तो ये एक एलिजिबिलिटी है जो कि अलग ही है, मतलब समझ लो बहुत विद्यार्थी ऐसे हुए जिन्होंने पैट नहीं दिया है वो इसका फॉर्म नहीं भर पाएंगे, हमारे तो समझ में नहीं आता है।
इसके बाद में चलिएगा आगे कुछ चीज़ें और मैं आपको क्लियर करता हूँ। ओके, इसके बाद में देखिएगा आपको आपके पास में और क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। आपने टेन प्लस टू बारहवीं कर रखा है किसी भी स्ट्रीम से, और साथ ही में अगर आपने पैट 2022 दे रखा है, आपका शॉर्ट लिस्टिंग, आपका परसेंटाइल कितना है वो ओके, वो बात की बात है, लेकिन ये पहली प्रायोरिटी है, ये पहली बात आपके पास में बारहवीं पास और साथ ही में 2022 का पैट होना चाहिए। इसके बाद में आवेदन करेंगे और आवेदन की वही प्रक्रिया रहेगी जो आपने वीडियो का फॉर्म भरा था या फिर हम बात करें लेखपाल का फॉर्म भरा था, सेम चीज़ें हैं, कोई भी अंतर नहीं है। ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं, ठीक है। ओके, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। आगे एक और चीज़ है और वो है आपके फीस भुगतान को लेकर के। आप सबको पता होगा कि पच्चीस रुपये जो है इसका चार्ज लिया जाता है जब आप पहले फॉर्म भरते हैं, इसके बाद में शॉर्ट लिस्टेड किया जाता है और शॉर्ट लिस्टेड करने के बाद में दोबारा से जो है आपको फीस करनी, पे करनी होती है। तो शुरुआत में जो भी फॉर्म भरेगा, कितना भी परसेंटेज हो वो चलेगा, लेकिन उन सबको जो है पच्चीस रुपये देने होंगे। किसी भी कैटेगरी से हैं आप तो आपको पच्चीस रुपये तो लगेंगे ही लगेंगे फॉर्म भरने के टाइम पर। इसी, इसके साथ ही में एक चीज़ और है, देखिए मुख्य परीक्षा हेतु परीक्षा शुल्क का भुगतान केवल मुख्य परीक्षा हेतु शॉर्ट लिस्टेड अभ्यर्थियों से ही लिया जाएगा। तो ये एग्जाम में कितने विद्यार्थियों को मौका देंगे, जितना भी देंगे, मतलब सपोज करो 400 वैकेंसी है, 500 वैकेंसी है, 600 है, तो अगर मान लो इसका 10 गुना भी ले लिया जाए तो 5000 को अगर एग्जाम के लिए बुला लिए जाएंगे तो स्वाभाविक है कि उनका 5000 हैं या फिर 10,000 हैं, तो उन्हीं विद्यार्थियों को अगला फीस पेमेंट करना होगा। इसके बाद में देखिएगा आवेदन में संशोधन मैंने आपको बता दिया है, इसका लास्ट डेट क्या रहने वाला है लगभग जो है। ओके, इसके बाद में देखिए पदों का विवरण ये भी मैंने आपको बता दिया है। इसके साथ ही में यहाँ पर आप देख पाएंगे कि 477 ये स्थायी पद रहने वाले हैं, कांस्टेबल के पद हैं। पहले देखिएगा ये जो भर्ती थी वो डायरेक्ट नहीं आती थी, प्रवर्तन कांस्टेबल में जो भर्ती थी वो डायरेक्ट नहीं आती थी, पहले प्रमोशन के माध्यम से होता था। मतलब ये जो होता है ना इन्फोर्समेंट डिपार्टमेंट होता है, इसमें जो चपरासी होते हैं उनका प्रमोशन करके उन्हें कांस्टेबल पद पर रखा जाता था। पहले जो चपरासी हैं वो गा श्रेणी में आते थे, लेकिन अब ये जो कांस्टेबल हैं वो गा में आते हैं, मतलब ग्रुप सी में आते हैं। तो ग्रुप अब क्या है, लेकिन अब ये चेंज हो गया है। पहले चपरासियों का प्रमोशन करके उन्हें प्रवर्तन कांस्टेबल बनाया जाता था, लेकिन अब जो है वो बंद कर दिया। अब डायरेक्ट जो है इस भर्ती के माध्यम से रिक्रूट किए जाएंगे, चपरासी जो है प्रमोशन के माध्यम से कांस्टेबल नहीं बनेंगे। तो इसीलिए ये जो भर्ती है वो आपके ग्रुप गा में आएगा, ठीक है। चलिए आगे मैं थोड़ा और बता देता हूँ। यहाँ पर आप देखिएगा जनरल है 225, ओबीसी है तिरानवे, एससी 13 और अन्य पिछड़ा वर्ग है माफ़ी चाहूँगा, एस सी नाइन्टी नाइन है और इसके बाद में जो अनुसूचित जनजाति है एस टी है वो है तेरह, ठीक है। ई डब्ल्यू एस है फोर्टी सेवन, टोटल पद है चार सौ सतहत्तर। ओके, इसके बाद में कुछ चीज़ें और हैं, मैं एक बार वो हाईलाइट करता हूँ। यहाँ पर आप देख पाएंगे कि देखिए अनिवार्य आहार था उत्तर प्रदेश परिवहन विभाग में प्रवर्तन कर्मचारी समूह ग, ये सेवा नियमावली 2022 के अनुसार ओके कांस्टेबल पर सीधी भर्ती की जा रही है। अभ्यर्थियों ने माध्यमिक परीक्षा मतलब सीधी बात है इंटरमीडिएट किया है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं और साथ ही में आपने पैट कर रखा है। प्रवर्तन कांस्टेबल के पद पर चयन हेतु अभ्यर्थी द्वारा लिखित परीक्षा के साथ कंप्यूटर प्रवीणता परीक्षा एवं शारीरिकता प्रवीणता दक्षता परीक्षा उत्तीर्ण किया जाना, शारीरिक मानकों को पूर्ण किया जाना आवश्यक है। ओके, इसके बाद में देखिएगा आपके शारीरिक मानक क्या रहने वाले हैं। आपके हाइट जो है वो 160 सेंटीमीटर जो है, देखिएगा अलग-अलग जातियों के लिए मतलब अलग-अलग कैटेगरी का अलग है। जैसे एक अनुसूचित जनजाति के पुरुष की कम से कम 160 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। इसके बाद में अन्य अभ्यर्थियों की न्यूनतम एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर चाहिए, यानी कि आप एसटी हैं तो आप एसटी से हैं तो 160 कम से कम, अगर आप एसटी को छोड़ के अन्य किसी से तो 168। इसके बाद में देखिएगा, देखिएगा अनुसूचित जनजाति अभ्यर्थियों को सीना फलाना वही 77 है। इसके बाद में अगर आप एसटी से नहीं है तो 79 से 84 आपको सीना आपसे मांगा गया है। न्यूनतम पाँच सेंटीमीटर का फलाव है। ओके, देखो हिंदी भी बड़ी तगड़ी लिख रही है। इसके बाद में देखिएगा हाइट जो मांगी गई है अनुसूचित जनजाति एसटी में महिला अभ्यर्थियों के लिए कम से कम one forty one forty seven centimetre होना चाहिए। अन्य महिला उम्मीदवारों के लिए एक सौ बावन मांगी गई है। वजन जो है वो 40 यानी 40 किलोग्राम तो कम से कम जो है वो होना चाहिए। इसके साथ में देखिएगा अगर आपने अलग से कर रखा है तो उनको फर्स्ट प्रायोरिटी में रखा जाएगा। प्रादेशिक सेवा में कम से कम दो वर्ष की अवधि तक सेवा कर रखी हो, ओके ओके। और एनसीसी का अगर आपको बी, बी सर्टिफिकेट प्राप्त है तो इसमें आपको वरीयता दी जाएगी। ओके, इसके बाद में देखिएगा आयु मैंने बता दिया 18 से लेकर के 25 साल तक इसमें जो है आपकी आयु जो है इस बार मांगी गई है। चयन का आधार क्या होगा वो आप देख लीजिएगा, सीधे सीधे बात है इसमें। ओके, एक बार मैं इसे रीड कर लेता हूँ, उसके बाद में मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ। देखिएगा चयन का आधार इन्होंने बोल रखा है 2022 में पैट जो अगर आपने कर रखा है तो आप इसका फॉर्म भर पाएंगे और ओके अनुसार की जाएगी, जिसके अनुसार चयन का आधार लिखित परीक्षा है तथा कंप्यूटर प्रवीणता परीक्षा, मतलब इसमें कंप्यूटर टेस्ट भी होने वाला है, एवं शारीरिक मानक परीक्षा, ये सब जो है वो क्वालिफाइंग नेचर होगा। ओके, इसके बाद में देखिएगा फिजिकल को लेके पुरुषों के बारे में मैं आपको रनिंग बता देता हूँ। पुरुषों को जो है 4800 मीटर की रनिंग करनी है 27 मिनट में, महिलाओं को 2400 मीटर की रनिंग करनी है 16 मिनट के अंदर। ये रनिंग का है। ओके, इसके बाद में लिखित परीक्षा हेतु पाठ्यक्रम जो सिलेबस है वो आपको सूचित कर दिया जाए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, और लिखित परीक्षा के लिए 15 गुना विद्यार्थियों को बुलाया जाएगा, तो 15 गुना विद्यार्थी जो है वो बुलाए जाएंगे। इसके बाद में हम थोड़ा बात करते हैं नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया भी लागू होगी अगर एक से ज़्यादा शिफ्ट में ये एग्जाम जाता है तो।
इसके साथ में ओके, ये सब हो चुका है, कुछ चीज़ें और देख। इसके बाद में आपका मन होगा कि सर ये प्रवर्तन कांस्टेबल होते हैं, इनका काम क्या होता है, मैं आपको बताता हूँ। देखिएगा, आपने इसमें एक शब्द सुना होगा परिवहन, मतलब ऐसे समझो जैसे अगर आप इसमें कांस्टेबल बन जाएंगे तो आप ट्रैफिक पुलिस की नौकरी करेंगे, मतलब दोनों में डिफरेंस है। ट्रैफिक पुलिस तो आपको दिखती होगी सामान्यतः आपके सामने दिखाई देती है, लेकिन इनका काम क्या होता है, जो आरटीओ साहब होते हैं, आरटीओ देखा है, आरटीओ मतलब जो गाड़ी में चलते हैं, इन्फोर्समेंट ऑफिसर होते हैं, डीएसपी पदभार होता है उनके हाथ में। तो इसे में जो आरटीओ होते हैं उनके अंतर्गत जो एक टीम बनती है पांच लोगों की, उनमें से तीन जो है वो कम से कम सिपाही होते हैं, बाकी जो होता है वो इन्फोर्समेंट सुपरवाइज़र होता है। एक और चीज़ बता दूं, इसमें कांस्टेबल का प्रमोशन इन्फोर्समेंट सुपरवाइज़र तक जाता है। तो इसमें क्या होता है, जैसे आपने ट्रैफिक में देख रखा है एज it is वैसे ही होता है। तो आरटीओ मतलब जब आरटीओ होते हैं उनकी, सपोज करिए मैं आपको एक ग्राफ से बताता हूँ। मान लीजिए ये आपका रोड है, यहाँ पर गाड़ी खड़ी है, मतलब क्या होता है, जो आरटीओ साहब होते हैं वो गाड़ियों को चेक करते हैं। गाड़ियों को चेक करने के दौरान एक अधिकारी तो स्वाभाविक सी बात है वो जो भी परिपत्र प्रपत्र होंगे, कागज होंगे, उनको चेक करेगा, लेकिन गाड़ी को रोकने का काम है, उसको साइड में लेने का काम है, और ड्राइवर से उसके गाड़ी के कागज़ यानी आरसी है, ड्राइविंग लाइसेंस है कि नहीं, वो सारे कागज़ जो मांगने का काम है, ये सब एक कांस्टेबल का होता है। तो आपको समझ लीजिएगा कि सिर्फ आपके साथ में अधिकारी रहेंगे, इन्फोर्समेंट ऑफिसर रहेंगे, आपको सिर्फ ये काम करना है, गाड़ी को रोक लेना है, बगल में ले लेना है। पता चला आपने रोड पर गाड़ी को अगर किसी का चालान करना है या गाड़ी को बंद करना है तो ऐसे में आपको थाने तक लाना पड़ेगा गाड़ी को, ये सो नो। तो ऐसे में आप गाड़ी को चला के लेके आएंगे थाने तक। तो ये सारा जो काम है वो कांस्टेबल का काम होता है। तो ऐसे में आपको ऐसा, और एक और चीज़ देखिएगा, इसमें क्या होता है, वर्दी तो ऑलमोस्ट वही होती है, लेकिन आपके जो बैच होंगे वो ऐसा नहीं उत्तर प्रदेश पुलिस या उत्तर प्रदेश जेल ऐसा कुछ हो, नहीं, उत्तर प्रदेश परिवहन के आपके बैच होंगे साइड वाले। इसी के साथ में आपका जो वर्दी तो एज it is वही रहेगी, बैच चेंज हो जाएगा। और साथ में आपने देख रखा होगा ये जो आपके जो शोल्डर के ऊपर जो फीती लगी रहती है, यहाँ पर क्या होता है, वो एक ब्लू कलर का पट्टी पट्टी लगा होता है, ठीक है, मतलब नीले कलर का पट्टी लगा रहता है। जब आप देखेंगे तो आपको वर्दी समझ में आ जाएगा। ओके, ये सारा काम जो है आपको करना होता है। आपका प्रमोशन मैंने आपको बता दिया, इन्फोर्समेंट सुपरवाइज़र तक आपका प्रमोशन चला जाएगा एक कांस्टेबल पद से लेकर के। और साथ ही में इसका जो ड्यूटी होता है वो ऑलमोस्ट वो डिपेंड करता है कि आ, कब कब जो है चेकिंग चल रही है। रात में भी चेकिंग अभियान चलता है, दिन में भी चलता है। तो ये सब एक अलग टीम द्वारा किया जाता है। ट्रैफिक पुलिस आपने देख रखा हो, ट्रैफिक पुलिस जो होता है वो जैसे कि ट्रैफिक इंस्पेक्टर होते हैं, टीएसआई होते हैं, उनके अंदर उनके कंट्रोल में जो है वो ट्रैफिक पुलिस जो है वो है ना जांच करती है परिपत्रों की। लेकिन ये टीम अलग होती है, मतलब ये टीम आपने देखा रखा हो रोडों पर खड़े हो जाते हैं, कभी कभी जहाँ पर कोई आसपास कुछ दिखाई नहीं देता वहाँ पर खड़े हो जाते हैं और बीच रास्ते में जो वो चेकिंग करने लग जाते हैं। आप पूछ रहे होंगे क्या सर एक सिपाही का काम जो होता है क्या ऐसा है कि साहब ये जो है इन्फोर्समेंट कांस्टेबल जा करके खुद ही जो है तलाशी करने लग जाए? नहीं, ऐसा नहीं कर सकता, क्योंकि देखिएगा जो भी गाड़ी के कागज़ होते हैं उनको चेक करने का जो राइट है वो सिर्फ एक अधिकारी के पास में होता है, इन्फोर्समेंट ऑफिसर के पास में होता है, आपके पास में नहीं है। आप कांस्टेबल जो है कभी गाड़ियों को चेक नहीं कर सकता, ऐसा नहीं है। अगर अगर उसके अधिकारी महोदय उसके साथ में, तब उसके पास में राइट्स होता है कि वो कागज़ों को जो अधिकारी को दे देगा। आपको तो बस इतना है कि डंडा लेकर रोक रोक रोक, बस साइड में ले लो, चलो कागज़ निकालो और साहब को दिखाओ। जहाँ पर भी बस ऑर्डर लेना है कि साहब इसमें गड़बड़ है, गाड़ी बंद करना है, बस चाबी लगाओ और लेके आ जाओ। तो ये सारे काम हैं। बाकी अगर आपके मन में कोई डाउट है तो मैं आपको बता दूंगा, बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा। चलेगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। Thank you so much.